हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गौरव है। दोस्तों यूपीएसआई लवर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना। इस वीडियो में मैं आपको जो वेटिंग लिस्ट का मुद्दा है वो योगी जी को प्रेषित किया जा चुका है। और एक और बात है जो कि मतलब कि जो सिविल पुलिस में इकतीस मई से जो ट्रेनिंग स्टार्ट हुई है, यहाँ पे जो लड़के हैं ट्रेनिंग में काफ़ी लड़के अब्सेंट हो रहे हैं, उस चीज़ को भी मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊँगा। इसलिए जो वीडियो है वो लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि जो साथी हमारे दो हज़ार अठारह ए और बी दोनों भर्ती और 2015 के जो मेरिट आउट कैंडिडेट्स हैं वो इस पर दिन रात काम कर रहे हैं और लगातार मेरे संपर्क में हैं। तो भाइयों कि हमारे जो जेल वार्डर के कैंडिडेट्स हैं, इनकी जो वेटिंग लिस्ट में बिल्कुल रुचि इसलिए नहीं है क्योंकि दोस्तों अभी फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। जिस दिन फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, हज़ार पंद्रह के हज़ार पंद्रह सौ कैंडिडेट्स फाइनल मेरिट में निकलेंगे, फिर वो वेटिंग लिस्ट के लिए मुद्दा उठवाएँगे। दोस्तों एक बात याद रखना, हज़ार पंद्रह सौ में से जिनमें जिनमें से आप दो सौ ढाई सौ लड़के यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं और इनके लिए कोई आपका मुद्दा नहीं उठाएगा, इसलिए आपके पास समय है। पर दोस्तों कोई बात नहीं, आप मत उठाइए, लेकिन मैं अपने तरीके से इसमें लगा हुआ हूँ, जितना मेरे पे बन रहा है उतना मैं कर रहा हूँ, इसलिए आप वीडियो देखिए और आपको एकदम एक पॉजिटिव जो खबर है वो निकल के आएगी। और दोस्तों आपको पता ही है यूपीएसआई लवर यूट्यूब चैनल पर आपको विद प्रूफ कोई भी बात हो वो बताई जाती है, बिना प्रूफ के यहाँ पे कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की जाती है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, जिन भाई ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों <clears throat> जैसे मैं इस जो वीडियो जो इस चैनल पर अपना जो खुल के प्रूफ वगैरह नहीं दिखा पाऊँगा, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि जो मेरा Exam तक चैनल है, जिसकी लिंक मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, उसको जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें मैं आपको वैसे प्रूफ दिखाऊंगा लेकिन उसको मैं थोड़ा ब्लर करके दिखाऊंगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब की भी कुछ गाइडलाइंस होती हैं जिस जिससे कि हम नाम वगैरह कुछ पब्लिकली नहीं कर सकते हैं। इस चीज़ को आपको समझना है। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों बरेली की न्यूज़ है। कुल 500 कैंडिडेट्स को भर्ती के लिए चुना गया था। इनमें से 350 मेल और 150 फीमेल अभ्यर्थी अभ्यर्थी थे, लेकिन ट्रेनिंग के दौरान 44 पुरुष और 16 महिलाओं ने ज्वाइन नहीं किया। दोस्तों कितनी गलत बात है, कैसे इंसान है ये लोग, कोई एक एक वैकेंसी के लिए तड़प रहा तो ये लोग छोड़ रहे हैं सिविल की। यार बताओ क्या किया जाए यार, जब तक इनके लिए कोई ठोस कानून ये कैरी फॉरवर्ड का नियम ख़त्म नहीं होगा तब तक बिल्कुल संभव नहीं है कुछ भी। दोस्तों ये मतलब आपको पूरी खबर बताता हूँ। बरेली साल 2008 में उत्तर प्रदेश उनचास पाँच सौ अड़सठ वाली जो इकतीस मई से ट्रेनिंग ट्रेनिंग पर गए हैं उसकी बात हो रही है। उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई थी जो हाल ही में अप्रैल में पूरी हुई है। सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की ट्रेनिंग भी इकतीस मई से शुरू कर दी गई है, लेकिन बताया जा रहा है कि ट्रेनिंग में साठ चयनित युवा शामिल नहीं हुए, उन्होंने पहले ही नौकरी छोड़ दी। दोस्तों कोई जो लड़का जीरो पॉइंट पचास मार्क्स से अगर उनचास पाँच सौ अड़सठ में रह गया होगा तो उससे जाके पूछना कि भाई उस पर क्या बीत रही होगी और आप सिविल की नौकरी को भी छोड़ रहे हो। तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, तो ऐसा काम आपको ज़िंदगी में नहीं करना है। और बिल्कुल सरकार से एक रिक्वेस्ट, चाहे आपका सिलेक्शन हो चाहे ना हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन आपको एक बार आवाज़ बहुत ज़ोर से उठानी है और वो आवाज़ मैं उठवाऊंगा ज़रूर, अभी नहीं उठवाऊंगा, रिजल्ट वगैरह सब आ जाएंगे ना, जब तक इसका ऑर्डर रिजर्व हो वो हो जाए तो वो ठीक ही है। तो उसके रिजल्ट के बाद एक आवाज़ ऐसी उठानी है सारे यूट्यूबर से कांटेक्ट करके, सारे से चाहे कुछ भी हो जाए, जो एक कैरी फॉरवर्ड का नियम है, या तो उसको कोर्ट निरस्त करे, यदि एक परसेंट कोर्ट निरस्त नहीं, हालांकि सौ परसेंट कर देगा कोर्ट इसको निरस्त, अगर नहीं करता तो उसके लिए मतलब कि उत्तर प्रदेश सरकार से निरस्त करवाना, क्योंकि ये ऐसा नियम है इसकी वजह से हज़ारों कैंडिडेट्स, हज़ार दस हज़ार कितने कैंडिडेट्स की जो जीवन है वो ख़राब हो चुका है। तो इस नियम के लिए आपको बिल्कुल साथ आना पड़ेगा, अभी नहीं मैं आपको बता दूंगा जब आपको साथ आना पड़ेगा रिजल्ट के बाद, जिसका सिलेक्शन हो वो भी, जिसका नहीं हुआ है वो भी। ठीक है दोस्तों, इस बात को आपको ध्यान में रखना, ये नियम हमको ख़त्म करवाना है कैसे भी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों अब आते हैं उस खबर के बारे में कि जो खबर है, जो विद प्रूफ आपको दिखाता हूँ कि वेटिंग लिस्ट का मुद्दा कैसे कैसे योगी, योगी जी के पास पहुंचा। दोस्तों इसमें क्या था कि हमारे कुछ कैंडिडेट्स थे जिनके नाम हम नहीं ले सकते हैं ड्यू टू, ड्यू टू प्राइवेसी, तो उन्होंने पहले मुख्यमंत्री जी को मतलब कि अपना लेटर भेजा, लेकिन आपको पता है उनके पास बहुत काम होते हैं, डेली हज़ार दो हज़ार लाखों में उनके पास लेटर आते हैं, तो वो सबको देख नहीं पाते हैं। तो फिर इन लोगों ने क्या किया, मैंने कि सही है यार, इन्होंने बहुत अच्छी सोच है इन लड़कों की, तो उन्होंने जो इनका स्थानीय वो थे राज्य मंत्री थे, ये उनके पास गए आठ दस लड़के, वहाँ पे उन्होंने मतलब कि अपना ज्ञापन दिया नीलिमा कटियार जी को कि आप हमारा जो वो लेटर है मुख्यमंत्री जी से रिक्वेस्ट कीजिए कि वो पढ़िए, क्योंकि भाई ये राज्य मंत्री इनकी बात तो सुनेंगे ही ना योगी जी, भाई हमारी आम जनता की नहीं सुन सकते, इतने लेटर आते हैं, लेकिन इनकी तो सुननी पड़ेगी। तो उन्होंने लेटर पैड पर लिखवाया और योगी जी को प्रेषित करवाया, जिससे कि योगी जी पढ़ें और वो चीज़ उनके ध्यान में आ जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों आपको ये सुनाता हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो ये देखिए तीन जून दो हज़ार इक्कीस का ये मेरे, मेरे पास उसी समय आ गया था, लेकिन मैं सोचा चलो मैं थोड़ी और इन्फॉर्मेशन मिल जाए तभी मैं कुछ करूं। तो दोस्तों ये तीन जून दो हज़ार इक्कीस का लेटर है, लेटर पैड है, उत्तर प्रदेश सरकार है। ये नीलिमा कटियार जी राज्य मंत्री हैं, हायर एजुकेशन की, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की हमारी मंत्री हैं। ठीक है दोस्तों, ये उनका तो रोज़ मतलब कि जब भी विधानसभा चलता रहता होगा तो उनका योगी जी से आना मिलना जुलना रहता होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने लेटर पैड पर लिखा है, ये कानपुर से हैं। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों इसमें लिखा गया है सेवा में माननीय मुख्यमंत्री जी उत्तर प्रदेश सरकार लखनऊ महोदय, इनके आठ साथीगण निवासी ग्राम व पोस्ट जामू कानपुर नगर के संलग्न पत्र, मतलब कि जो पत्र है इसके साथ लगाया गया है, ये पत्र मतलब कि ऐसा किया गया है, जो रिक्त पदों का ब्यौरा था कैरी फॉरवर्ड का, उसको एक लेटर लिया है, प्लस में इनसे लेटर पैड लगवाया, तो उनके साथ एक संलग्न पत्र करके तब योगी जी को प्रेषित किया गया है, क्योंकि दोस्तों तभी जाके योगी जी इसका विचार करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसको ध्यान में रखना है आपको। संलग्न प्रार्थना पत्र का अवलोकन करने की कृपया करें एवं इनके साथीगण अभ्यर्थी द्वारा संलग्न प्रार्थना पत्र के माध्यम से दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार अठारह और दो हज़ार अठारह बी पुलिस भर्ती में रिक्त रह गए पदों को भरने के संबंध में विषय को विस्तार से दर्शाया गया है। मतलब कि उसमें पूरी एक रिपोर्ट बनाई गई है, कैसे कैसे ये रिक्त पद खाली रह जाते हैं, कैसे कैरी फॉरवर्ड नियम एक घातक से दोहरा है, इसको निरस्त करिए। पूरी रिपोर्ट हिंदी में बहुत अच्छी तरीके से बनाई गई है, ठीक है फ्रेंड्स। और आपकी कृपा दृष्टि से इन हजारों बच्चों का भविष्य उज्जवल हो सकता है। अतः आपसे निवेदन है कि यथासंभव इनकी मदद करने की कृपया करें। सादर आभार, नीलिमा कटियार, राज्य मंत्री उच्च शिक्षा विज्ञान और प्रौद्योगिकी उत्तर प्रदेश, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे इनके मोहर स्टाम्प वगैरह लग रहे हैं। तो दोस्तों ये जो प्रार्थना पत्र योगी जी के पास पहुँच चुका है, वो अब इसको देखेंगे भाई। अब राज्य मंत्री कोई देखो दोस्तों <clears throat> एक चीज़ समझना, एक तो भाई जो राज्य मंत्री है उसी का उसी पार्टी से है, ठीक है फ्रेंड्स, वो एक लेटर पैड लिखता है और एक हम साधारण लोग लिखते हैं, तो हमारे जो हैं हमारे को नज़रअंदाज किया जाएगा, क्योंकि हमारी तरह के लाखों कैंडिडेट्स या लाखों लोग उनको लेटर लिखते हैं, लेकिन इनका नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। मतलब सीधी बात है कि योगी जी ने अब वो कैरी फॉरवर्ड वाली बात है एकदम ध्यान में आ गई होगी उनकी में कि भाई हाँ अब इस चीज़ की डिमांड उठ रही है। दोस्तों जितना हमसे हो सकता है हम कर रहे हैं और आपको मतलब बिल्कुल घबराने की कोई दिक्कत नहीं है। रिजल्ट ज़्यादा डिले नहीं हुआ है, जब इतना आपको वेट हुआ दस पंद्रह दिन और वेट कर लीजिए, सब कुछ स्थिति अब सामान्य हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों इससे बड़ा बहाना अब ये लगा नहीं सकते। और यह भी हो सकता है कि वो मतलब कि हाई कोर्ट के ऑर्डर का भी वेट कर रहे हों दोस्तों, तो इसलिए आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है। आपका मतलब जो भी होगा वो अब बहुत अच्छा होने वाला है। और ध्यान रखना दोस्तों, शुरुआत जेल वेटिंग लिस्ट की शुरुआत अगर होती है तो जेल वार्डर से ही होती है। और फ्रेंड्स एक बात ज़रूर ध्यान रख लेना, यदि जितने भी हमारे वेटिंग लिस्ट में निकले हैं नौ हज़ार सात कैंडिडेट्स उनचास पाँच सौ अड़सठ में, इकतालीस पाँच सौ बीस में, जितने भी कैंडिडेट्स हैं ना, यदि ये रिक्त पदों को भरने लग जाए ना, जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं नौ हज़ार सात कैंडिडेट्स हैं उनचास पाँच सौ अड़सठ के, यदि उन सभी का ये सिलेक्शन कर देना तब भी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में वैकेंसी पूरी नहीं होंगी, क्योंकि बहुत कैंडिडेट्स मेडिकल और एबसेंट हो चुके हैं उनचास पाँच सौ अड़सठ में। तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है और कोई दिक्कत वाली बात कहीं पर है नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ जरूर साझा करें। दोस्तों ये जो मैंने जो लेटर पढ़ा है इसको ब्लर इसलिए किया गया है क्योंकि कुछ प्राइवेसी होती है, इसके लिए मैं उसको दिखा नहीं सकता। यदि आपको टोटल प्रूफ चाहिएगा तो बोल देना, मैं Exam तक यूट्यूब चैनल की जो लिंक है उसको कमेंट में पिन कर दूँगा, आप वहाँ से चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लेना। क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पर हर सब कुछ नहीं दिखा सकता, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर एक्शन बहुत जल्दी हो जाता है, क्योंकि अब ये जो हमारा चैनल है सर्चिंग में तो नंबर वन है ही, और प्लस में उठने लगा है, प्लस में ग्रोथिंग चैनल है, हमारा नंबर वन ग्रोथिंग चैनल है। इसलिए आपको ध्यान में रखना, इस चीज़ पे मैं ज़्यादा कुछ बोल भी नहीं सकता और ज़्यादा कुछ मैं आपको प्रूफ दे भी नहीं सकता। इसलिए दोस्तों आप Exam तक यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और जो आपका रिजल्ट है उसको लेकर भी मैं वीडियो जल्द बनाऊंगा कि आपकी जो संभावित तिथि है कि कब तक रिजल्ट आ जाएगा। अमर उजाला के आधार पर मैं आपको बताऊँगा कि भर्ती बोर्ड ने जो हमको वो दिया है बेच दिया कि इस वजह से रिजल्ट डिले हो रहा, उसी के आधार पर मैं आपको बता दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। और जो भी रीज़न हो भाई साहब, इतना तो पता ही है कि भर्ती बोर्ड है भाई, जब उसको रिजल्ट डिक्लेयर करना पड़ेगा वो तभी करेगा, हमारे कहने से मतलब इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं बन सकता। लेकिन हम क्या है, एक जो हमारा प्रयास है हम वही कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों और बस यही है, और वीडियो को पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाएं दोस्तों। UPSI lover YouTube channel आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।